Technical Civil में आप सब एका स्वागत है अगर आप एक Diploma Civil Engineer हो और Fresher हो तो आप लोगों के लिए इस वीडियो में एक बहुत ही बहतरीन जॉब अपडेट है इसलिए इस वीडियो को आखिर तक बिना स्किप के ज़रूर देखीगा फिलाल आप देख सकते हो आपकी स्क्रीन के उपर I.R.E.L. India Limited की Official Website Open है Basically इस कंपनी को पहले Indian Rare Earth Limited के नाम से जाना जाता था ये कंपनी एक Government Undertaking Company है जिसको मिनी रत्न कंपनी का भी दर्जा हासिल है तो आप समझ सकते हो कि इस कंपनी का Importance कितना है इस कंपनी की कामकाच के अगर बात की जाए तो ये कंपनी Minerals, Chemicals या Rare Earth Material को Extract करके Market में Supply करती है तो आप इससे भी समझ सकते हो कि इस कंपनी का Importance कितना है इन Product को लेकर या Supply को लेकर तो फिलाल इस कंपनी ने Civil Engineers के लिए और खासकर Diploma Civil Engineers के लिए वेकेंसी या कुछ रिक्रूटमेंट इसमें किये जा रहे है इसलिए हम आज उन्हीं की बात करेगे चलिए तो फिलाल आप देख सकते हो इस कंपनी को बार गो थू कीज़ेगा आपको समझ में आ जाएगा इस कंपनी के Product और Upcoming Project के बारे में ठीक है आप यहां पर देख सकते हो इस कंपनी के Product के अगर बात के जाए मिनरल, Rare Earth, Chemical वगेर यहां पर आपको एक Career का Option दिखेगा जैसे आप Career पर क्लिक करोगे वैसे ही आपके साबने यह Career का Page उनका Official ओपन हो जाएगा ठीक है यहां पर आप देख सो तो Second Number की जो Advertisement है Advertisement Number CO-HRM-09-2022 इस Revise Notice के अंदर आपके लिए कुछ जरूरी Information है Vacancies को लेकर ओके जैसे ही आप यहां पर Revise Detail Advertisement पर क्लिक करोगे तो वैसे ही आपके सामने यह PDF फाइल ओपन होगी इस PDF फाइल में आपको बताया गया है Vacancy Circular Notice जो के Revise की गई है ठीक है अब इस Vacancy Circular Notice के अंदर पहले शुरूरात में कंपनी के बारे में कुछ बेसिक जानकारी दी है मैं चाहोगा कि आप लोग इसको आराम से पढ़ लिजेगा इस कंपनी की वेबसाइट इसका करियर पेज और इस PDF की लिंक आपको नीचे करते हो तो आप जरूर अपलाई कीजिएगा ओके तो अब यहां पर अगर डिटेल्स देखे पोस्ट की कौन-कौन सी पोस्ट पे कितनी वेकंसी है और क्या-क्या उसकी की रिक्वामेंट है वो अगर आपके सामने देखे तो बेसिकली यहां पर टू-पॉइंट-1 सेक्शन है नॉन यूनियोनाइज सुपर्वाइजरी केटेगरी ठीक है तो यहां पर देखा जा सकता है आपको पोस्ट नंबर वन देखे ग्रेजुएट ट्रेनी जो के फाइन उन-reserved जो है एट है और बाकी सारी SCST वगेरा के लिए reserved receipts है तो आप इसके accordingly अंदाजा लगा सकते हूँ और अगर आपको लगता है कि आपको बाके में इसमें apply करना चाहिए अगर eligible हो तो आप जरूर कीजिएगा अगर आप competitive हो तो ठीक है चलिए अगर इसकी stipend या training period के द जाता है उसके अंदर आप successfully अगर absorb कर लिए जाते हो company आगे further contract के लिए तो आपको फिर यहाँ पर 25,000 से लेकर 68,000 का pay scale दिया जा सकता है तो यह आपके लिए ज़रूरी है जो maximum age limit है यहाँ पर दे रखा है 26 years ध्यान रखीगा आपका जो post code है वो 3 है PC3 और diploma trainee technical civil engineering के लिए ठी चलिए उसके अलावा यहाँ पर कुछ terms and condition देने की मैं चाहोगा कि इस detail notification को आप इतना से आराम से download करके पढ़ लिजेगा इस पूरी notification को अगर मैं यहाँ पर detail में पढ़ने जाओगा तो बहुत lengthy video बन जाएगा इसलिए मैं इसको avoid कर रहा हूँ ठीक है आप लेकिन उसको ज PC3 के related जो भी चीज़े है उसके आपको focus करना होगा और उसी के accordingly आपको details यहाँ पर absorb करनी पड़ेगी ठीक है चलिए तो यहाँ पर आपको दे रखा है आगे ट्रेडमेंट की वगेरा की qualification आचा qualification की अगर बात की जाए experience की बात की जाए तो आपको यहाँ पर दे रखा है PC1, PC3 हमारा post code है ठीक है तो PC3 के लिए रिखा जाए यहाँ पर C आपको देखा है diploma trainee technical जिसमें civil engineer भी आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको कहा गया है 3 years diploma in mining यह civil हम अगर civil की बात करें तो 3 years in civil ठीक है यह आपके पास किया हुआ होना चाहिए from an institute recognized by AICTE ओके और ध्यान रखीगा minimum ज SCST वगेरा है उनके लिए 50% required है तो यह आपको ध्यान रखना होगा उसके अलावा अगर आगे कुछ चीज़ें हम लोग तो आप देख सकते हो यहाँ पर post code different post code के लिए यहाँ पर detail दे रखी है क्योंकि हमारा post code 3 है तो हम उसी के accordingly यहाँ पर देखेगे यहाँ पर age relaxation की बात इसके लावा यहाँ आप देख सकते हो maximum age यह भी age relaxation का ही पूरा matter है तो वह आप आराम से पढ़ लीजिएगा अब यहाँ पर important चीज़े है mode of selection देखे यह बहुत जरूरी है इसको ध्यान दीजेगा mode of selection के अगर बात की जाए तो पहले आपका return test रखा जाएगा return test जो के first level आ computer test आपका तीनों में से कोई भी हो सकता है ठीक है तो पहले आपका return test होगा उसके बाद इन तीनों में से कोई एक test आपका लिया जाएगा और इन में से आपका जो भी final result होगा आपको उसके basis पर finalize किया जाएगा और recruit किया जाएगा return test का जो भी result रहेगा उसके जो भी marks रहे में होगा इसलिए आपको चिद्दा करने की जरूरत नहीं है ओके इसके अलागा कुछ जरूरी चीज़ आपको और भी दिखा जैता हूं जो आपको जाननी चाहिए इसके बारे में वैसे आप इस पीडिया फाइल को डाउनलोड करके अपने पास ओपन कर लीजिए अपको समझ में तकि यह सेलिबस है बेसिकली जो आपका कॉंपेटर बेस टेस्ट होगा उसका सेलिबस है यह जो आपका टेस्ट होगा वह 120 मिनिट का होगा जिसमें पेपर में दो सेक्शन होगी एक टेकनिक टेस्ट के बारे में हो गया उसके अलावा यहां पर बाकी सारी चीज़े दे रखिए मैं चाहोगा कि आप इसको डिटेल पॉइंट वाइस पड़ लीजेगा आप इंपॉर्टन चीज यह भी है कि इसके रिटेंट टेस्ट के सेंटर कहां पर होगे तो अगर सेंटर की बात करें तो डिप्लोमाट ट्रेनी अगर सिविल की बात करें तो आपके लिए सेंटर हो सकते हैं मुंबई, पूने, त्रीबंदरम, कोची, भुबनेश्वर, कटक बगरा यह आपके सेंटर्स हैं और यह टेंटेट्यू है इनमें बदलाओ भी किये जा सकते हैं यह ध्यान रख नहीं है यहाँ पर आपको बतायागा है वेटलिस फॉर सेलेक्टेड केंडिडेट अर रिजनेबल वेटलिस विल बी प्रिपेर्ड अन दे सेम विल बी वैलिड फॉर पर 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 प्लेसिंग जो है पोस्टिंग की वह अगर बात की जाए उसकी यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप डिपलोमा ट्रेनी सिविल की बात कर रहे हैं अगर पीजी तिरी के लिए तो सिलेक्टेड केंडिडेट विल बी पोस्टेड इन एनी अप दे यूनिट ऑफिस एस्टाबलिश्मेंट प्रोजेक्स साइड अप दे कंपनी या पैन इंडिया में जहाँ पर भी उन और यहाँ पर आपको दिख रहा है क्लिक ही एक उनलाइन अप्लिकेशन का फॉर्म ओपन होगा या एक पेज उपन हो जाएगा यहाँ पर आपको पहले बता रहा है important dates और यहाँ आपको बता रहा है fresh candidate to create login या to complete registration process अगर आप पहली बार आ रहे हो तो आपको पहले obviously यहाँ पर fresh candidate पे जो है वो new login पे click करना पड़ेगा उसके बाद new login पे click करते हैं आपको कुछ जो details वो मागेगे वो fill up करनी है और उसको आगे proceed करते हुए submit करना है यह आपको ध्यान देना है ठीक है और जो भी instructions है वो यहाँ से आपको follow up करते हुए आगे बढ़ना है ताकि आपसे कोई गलती ना हो ओके और यहाँ पर आपको note दिएगा कि do not send hard copy of filled application to यह आपको कोई hard copy भेजनी की ज़रूरत नहीं है आपने बस वो भी आप यहाँ पर देख लीजेगा इसके अलावा इस पूरे notification के अंदर कुछ ऐसी खास important चीज नहीं है जो आपको ध्यान रखनी है बाकी जो चीज़े वो आप एक बार अपने level पर पढ़ लीजेगा लेकिन अगर आपको कोई query आती को problem आता है तो यहाँ पर उन्हों contact कर सकते हो वहाँ से company वाले आपको communicate करेगे ठीक है तो यह चीज़े थी इस पूरी वेकेंसी के बारे में उम्मीद है आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल चुकी होगी और इस notification की detail या पूरी link वगेरा आपको नीचे description box मिल जाएगी तो वहाँ से आप इसको download क करके इत्मिनान से पढ़ लीजेगा और उसके बाद ही apply कीजेगा तो अमीद है आप लोगों को पसंद आए वीडियो अगर वीडियो पसंद है तो इसको like कर दीजेगा और इसे तरह की धेर सारी वीडियो updates आप तक मिलती रहेगी job के बारे में इसलिए हमारी channel के साथ बने देगा मिलते अगले वीडियो में धन्यवाद